है इस वीडियो में हम मास्किंग और क्रेकिंग के बारे में कुछ सिखेंगे तो मांस्किंग और ट्रेकिंग से हम वीडियो में से कोई भी सिलक्टेड पार्ट में कलर करेक्शन कर सकते हैं तो यहां पर एक वीडियो है चो मैंने पिक्सल.com पर से डाउनलोड किया है पिक्सल.com पर से आप फ्री में वीडियो डाउनलोड कर सकते हो और आप अपने प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हो और इसमें मैंने कुछ कलर करेक्शन एपलाई किया है आप देखिए ऐसा नेचरल के देखिये आप वर इसमें इसमें reconer apply किया हैा तो simply मैंने क्या चैंज किया है पप्रीक्लिप में से मैंने I sate color change किया है इसका पूरा Color Aven by और बाकी hudз U blijew पर जिससे पूरी क्लिप में effect होती है देखिया पर यह particularly हम इस flower पर ही effect देना चाहिए तो उसके लिए क्या करना होगा मैं आपको quick tips दिखाता हूँ इसमें यहाँ effects panel में इसे अभी हम close कर देते हैं यहाँ effects panel में आप देखिए यहाँ है mask का option है उसे आपको select करना होगा इसमें ellipse mask है four part polygonal mask है मतलब square mask है और उसके बाद में है free draw bezier तो free draw bezier से हम custom mask create कर सकते है तो इस flower के लिए हम custom mask select करने वाले है तो यहाँ से इस pen tool को click करें तो आप देखिए यहाँ पे आप इसे use कर पाऊगे लेकिन एक बात याद रखे जब आप mask use कर रहे हैं तो आपके video के starting से ही करें तो इसे में यहाँ first frame पर drag कर देता हूँ तो अब हम video के starting में है तो यहाँ से अभी mask draw करना start करते है देखिए तो देखिए जैसे ही मैंने marks complete किया तो अब हम जो भी color correction करेंगे या तो जो कुछ भी effect देंगे वो इसके अंदर ही होगा अब देखिए बाकी के सारे जो flowers थे वो जो color के थे natural वह color के होगे सिर्फ इस पर ही color effect apply रहा तो यह दि हम इसे play करके देखिए देखिए जैसे ही flower इस marks की range से बाहर जाता है तो उसका color change हो जाता है जो उसका natural original color है वह हो जाता है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा तो इसे मैं वापस यहाँ 0 पर रख देता हूँ इसे select करके आप यहाँ देखिए mask path के सामने यहाँ play button है तो उसे यह दि हम click करें तो जैसे ही आप इसे click करोगे तो Adobe Premiere Pro इसे render करेगा और इस mask में जो select है उसकी movement को follow करेगा और उसके उपर वो mask पूरी clip के लिए select कर देगा थोड़ा time लेगा rendering में तो चलो यह tracking process अभी finish हो गया है अब हम इसे play करके देखते है देखिए यहाँ से start करें तो जहां पर भी वो particular flower move होता है तो उसके साथ साथ mask भी move होता है देखिए तो यहाँ custom keyframes एर करता है देखिए अब यहाँ काफी सारे keyframes देख सकते हो जो कि mask की movement का keyframe है इदियम mask की movement देखना चाहिए तो यहाँ पर click करके यहाँ mask पर click करें तो देखिए यह marks है यहाँ से यहाँ से यह playhead से हम इसे आगे ले जाए जैसे ही forward करते है तो mask भी flowers के उपर ही move होता है तो auto b premier phone ने यह सारे keyframes यहाँ पर rendering करके set किये तो ऐसे आप अलग-अलग कुछ video यूज करके try कर सकते हैं यहाँ effect control panel में mask path के सामने यहाँ tracking method का एक tool है यहाँ उसे हम select करें तो उसमें कुछ options है like position है तो आप सिर्फ position track कर सकते है position and rotation track कर सकते है या तो position, scale and rotation track कर सकते है समझो यहाँ आपका camera still है स्थीर है एक ही जगा पर और सिर्फ object ही move कर रहा है तो आप यहाँ से position select कर सकते हो यदि आपका camera स्थीर है पर थोड़ा सेकी है थोड़ा rotation ले रहा है तो उसके लिए आप position और rotation select कर सकते हो और आपका camera भी सेकी है और object भी नस्दीक और दूर हो रहा है लाइक इसकी तरह तो आप position, scale and rotation use कर सकते हो जो भी option है आप use करना चाहे उसे कर सकते है लेकिन जैसे आप option select करेंगे उतना ही ज्यादा rendering में time लेगा और उतना ही ज्यादा better result होगा तो इसको selection हो जाने के बाद भी अगर हम इसे color वगेरा कुछ change करना चाहे तो यहाँ से कर सकते है या तो color tab में जाके lumetri color panel में से भी कर सकते है समझो अभी हम यदि इसे इसका use change करें तो भी हम कर सकते है तो जो भी हम changes करेंगे वो सिर्फ इस selection के अंदर ही रहेगा यहाँ mask और tracking को कैसे यूज किया जाए इसका छोटा सा example था So I hope you really like this See you soon, thank you